हेलो स्टूडेंट, मैं अंकुर बबेले आप सभी का स्वागत करता हूं Magnet Brains Hindi पर। Magnet Brains Hindi एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां हिंदी माध्यम की कक्षा 6 से लेकर कक्षा 12वीं तक का संपूर्ण पाठ्यक्रम निःशुल्क कराया जाता है। अब हम इस वीडियो के माध्यम से एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं। चैप्टर होगा आपका Class 9th का हिस्ट्री का चैप्टर नंबर 2, जिसमें हम देखेंगे यूरोप में आ, समाजवाद और रूसी क्रांति। तो ये चैप्टर हम इस वीडियो के माध्यम से स्टार्ट करने वाले हैं। अब ये जो चैप्टर है ना, ये बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है। मतलब इसको आप समझेंगे, इसको आप अगर कनेक्ट कर पाते हैं तो आप दुनिया भर में जो जैसे चाइना में क्या चल रहा है, चाइना की विचारधारा क्या है, रूस में कैसा चल रहा है, तो अगर आप अगर इसको इस चैप्टर को आप समझ लेते हैं अच्छे से, आपकी समझ में आ जाता है, आप इसके कॉन्सेप्ट को समझते हैं कि उस टाइम पर चल क्या रहा था, कि फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद क्या क्या हो रहा है, तो फिर आप क्या है कि दुनिया भर में किस तरीके की समाजवाद होता क्या है, उन सब चीजों को आप बहुत अच्छे से ग्रास्प कर पाएंगे। आपको बहुत मजा आएगा इस चैप्टर के अंदर। आप इसको देखें, हम इसको अब देखते हैं कि इस चैप्टर में दो नाम दिए गए हैं, जिसको आप कह रहे हैं यूरोप में समाजवाद और रूसी क्रांति। अब यूरोप में समाजवाद, तो अब ये चैप्टर जो है वो दो टॉपिक लेकर चल रहा है। दो टॉपिक कौन कौन से, एक तो समाजवाद वाला टॉपिक ले चल रहा है और एक रूसी क्रांति। तो अब ये दोनों टॉपिक जो है वो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। इसके पहले एक फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ था, उसके बाद समाजवाद का आना स्टार्ट हुआ, जिसका सीधा सीधा संबंध आपको रूस से देखने को मिलेगा। तो अब इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे क्या, तो सबसे पहली बात आती है कि भाई ये समाजवाद क्या है। सबसे पहले तो आप यही जानेंगे कि भाई समाजवाद क्या है। तो आप ये ये देखना, जिन भी पीछे जिन भी शब्दों के नाम के पीछे वाद लग जाता है वो एक विचारधारा टाइप की बन जाते हैं। जैसे आप समझिए जातिवाद, क्षेत्रवाद, धर्मवाद, पूंजीवाद, समाजवाद, जिनके पीछे भी वाद लग रहा है वो क्या है, विचारधारा। जातिवाद मतलब एक ही जाति की विचारधारा, क्षेत्रवाद मतलब क्षेत्र एक ही क्षेत्र की विचारधारा, राष्ट्रवाद मतलब एक ही राष्ट्र की विचारधारा, ऐसे ही पूंजीवाद मतलब पैसे वालों की विचारधारा, वैसे ही समाजवाद मतलब समाज की विचारधारा या समाज के लोगों की विचारधारा। तो अब समाजवाद क्या है ये हम इस चैप्टर के अंदर देखेंगे, और ये समाजवाद की जो शुरुआत हो रही है वो यूरोप ही क्यों चुना गया है ये भी हम देखेंगे, क्यों यूरोप से ही इसको स्टार्ट किया जा रहा है और इसका क्या असर हमें रूस में या रूस की क्रांति के साथ इनका क्या संबंध है या इन दोनों का आपस में क्या संबंध है ये भी हम देखेंगे। तो हम सबसे पहले थोड़ी सा समाजवाद के बारे में जान लें, समाजवाद क्या है। समाजवाद के बारे में आप ये जानिए, समाजवाद की विचारधारा ये कहती है कि सभी संसाधन, जो भी देश में उपलब्ध संसाधन है, जो भी रिसोर्सेज अवेलेबल हैं, उनको जनता में या समाज में बराबर बराबर बांट देना चाहिए। जबकि अगर आप देखें कि आज का समाज क्या कहता है, आज का समाज कहता है कि जिसकी क्षमता ज्यादा है, जिसमें कैपेसिटी या अकल ज्यादा है, वो ज्यादा पैसा कमा लेता है।
और जिसमें कम है, जिसकी क्षमताएं कम है, वो कम पैसा कमा पाता है। इसको आप पूंजीवादी विचारधारा से देख सकते हैं या पूंजीवादी समाज कह सकते हैं। लेकिन समाजवाद का कहना क्या है कि आप, आपकी क्षमता ज्यादा है तो ठीक है, आप ज्यादा कमा रहे हैं, लेकिन आपसे कुछ पैसा लेके जो गरीब लोग हैं उनमें भी बांट दिया जाएगा, जो निचले हैं, जो पिछड़े रह रहे हैं, उनको भी बराबर लाया जाएगा। इसको समाजवाद कहा जाएगा। समाजवाद में हम ये देखेंगे कि भाई ये समाजवाद की बैकग्राउंड क्या है, ये कैसे डेवलप हो पाया। तो इसमें थोड़ा सा हमें फ्रेंच रेवोल्यूशन, फ्रांसीसी क्रांति थोड़ी सी हम देखेंगे उसमें क्या है, चूंकि आपके जो चैप्टर नंबर फर्स्ट में आपने पढ़ी होगी। फिर इसके प्रतिपादक कौन है, किसके द्वारा ये विचारधारा दी गई है और इसका आदर्श क्या है। तो आदर्श अपन ने देखा कि समाज में लगभग चीजों को बराबर बांट देना। तो ये सारी चीजें हम इस चैप्टर के अंदर ये सारी चीजें देखने वाले हैं। और आप ये देख पा रहे होंगे कि इनको आप देखेंगे तो अब ये इसलिए बनाया गया है कि समाजवाद के प्रवर्तक के रूप में आप कार्ल मार्क्स को मान सकते हैं। ये एक ऐसे व्यक्ति थे कि जिनको मानने वालों की संख्या बहुत हो गई थी एक टाइम पर। इनकी, इनके जो फॉलोअर्स या अनुयायी थे बहुत अधिक मात्रा में थे और इनके द्वारा ही समाजवाद का कॉन्सेप्ट या समाजवाद की विचारधारा दी गई है। यही दुनिया में ये बहुत बड़ा बदलाव लेकर आए हैं। तो ये अपने आप में, या इनको ऐसा कह दें कि समाजवाद, जिसको आप कम्युनिस्ट भी कहते हैं, समाजवाद के क्या होगा, ये भगवान कहलाते हैं। ये इनके द्वारा ये विचारधारा निकाली गई है। ये दो और फोटो हम देखेंगे, इनका क्या मतलब है। तो जो एक हम रूसी क्रांति का कॉन्सेप्ट देखेंगे कि समाजवाद यूरोप में ही क्यों स्टार्ट हुआ, यूरोप में स्टार्ट होने के साथ साथ इसका रूस पर क्या प्रभाव पड़ा, रूस पर प्रभाव पड़ा। तो जब हम रूसी क्रांति पढ़ेंगे तो हम इन दोनों के बारे में देखेंगे, लेनिन और स्टालिन, इन दोनों के बारे में देखेंगे। ये दोनों व्यक्ति भी रूसी क्रांति से बहुत अधिक मात्रा में या बहुत हद तक जुड़े हुए हैं। यही उसके हम ये बोलें कि ये, ये उनकी धुरी टाइप से हैं, इनके माध्यमों से ही रूस में आप देख पाए कि बड़े नेता के तौर पर, जैसे भारत में गांधी जी और दूसरे और बड़े नेताओं को आप देखते हैं, तो वैसे रूस की क्रांति के दौरान ये दो बड़े नेता आप देख सकते हैं। तो हम इनके बारे में भी देखेंगे। अब हम देखें कि इस चैप्टर में हम पढ़ने क्या वाले हैं। तो आप देख रहे हैं ये चैप्टर का हमारा सिलेबस है। इसमें हम क्या देखने वाले हैं, तो इस चैप्टर के अंदर देखेंगे सामाजिक परिवर्तन। जब समाजवाद आएगा तो सामाजिक क्या चेंजेस होंगे, समाज सोसाइटी में क्या चेंज होंगे, सामाजिक परिवर्तन क्या होंगे, वो हम देखेंगे। तो उसमें हम देखेंगे कुछ ग्रुप बन जाएंगे, जैसे उदारवादी और रेडिकल जो तुरंत बदलाव चाहते हैं, और रूढ़िवादी जो अपनी, उदारवादी क्या है, जो नई व्यवस्था आ रही है, कुछ समाज में कुछ नए बदलाव आ रहे हैं, ओपन माइंडेड लोग जो उस चीज को स्वीकार करते हैं। रेडिकल क्या है, जो तुरंत बदलाव चाहते हैं। उदारवादियों में क्या है कि जैसे आप देखें कुछ लोग ठीक है ऐसा भी होगा तो चलेगा। रेडिकल क्या है, जो तुरंत बदलाव चाहते हैं, आज ही बस रात में कर दो, सुबह से नई व्यवस्था चालू हो जाए। रूढ़िवादी क्या है कि जो पुरानी व्यवस्था में कोई बदलाव नहीं चाहते, तो इनके बारे में भी देखेंगे।
औद्योगिक समाज कैसा है, चूंकि इस टाइम पर इंडस्ट्रियलाइजेशन भी हो चुका होगा पर्याप्त मात्रा में, तो औद्योगिक समाज क्या है वो भी देखेंगे। सामाजिक परिवर्तन कैसे कैसे चल रहे हैं ये भी देखेंगे, चूंकि ये तो हमारा टॉपिक ही है। यूरोप में समाजवाद कैसे आया और उसके आने के क्या प्रभाव हैं, समाजवाद के लिए समर्थन कैसे तैयार हो पाया, तो ये टॉपिक हम सामाजिक परिवर्तन में देखेंगे। फिर एक अगला टॉपिक आपके इसके अंतर्गत है जिसमें आप रूसी क्रांति कह रहे हैं, तो हमें 1914 के आसपास का रूसी साम्राज्य देखेंगे, वो जार का शासन, ये सारी बातें हम देखेंगे। और रूस में उस टाइम पर उसकी अर्थव्यवस्था कैसी है, वहां का समाज कैसा है, खेती किसानी ज्यादा है या व्यापार ज्यादा है, ये बातें हम उसमें देखेंगे। रूस में समाजवाद को कैसे लिया, रूस में समाजवाद कैसे सेट हुआ, ये देखेंगे। 1905 की रूस की क्रांति, जो 1905 में रूस की क्रांति होगी वो, फिर फरवरी की क्रांति, फरवरी की क्रांति के बाद की घटनाएं, अक्टूबर की क्रांति, और अक्टूबर के बाद क्या होगा कि वहां पर सिविल वॉर हो जाएगा, तो वहां के गृह युद्ध और समाजवादी समाज का निर्माण कैसे होगा, क्योंकि विचारधारा तो आ गई, फिर उस समाज को कैसे बनाया जाएगा, उसका निर्माण कैसे, तो वो देखेंगे। स्टालिन के बारे में हम जानेंगे, लेनिन के बारे में हम जानेंगे। और रूसी क्रांति के बाद जो रूस था या जो रसिया था वो सोवियत संघ में बदल गया था, तो हम ये यूएसएसआर वाला कॉन्सेप्ट देखेंगे और उसका क्या प्रभाव पड़ेगा ये भी देखेंगे। United State of Soviet Russia है ना, पूर्व सोवियत संघ जिसको आप कहते हैं, रूस का जो नाम पुराना था जो टूटने के बाद या जो इस टाइम पे क्रांति के बाद जो बनेगा सोवियत संघ, तो ये सारी बातें हम इस चैप्टर के अंतर्गत देखने वाले हैं। तो ये जो वीडियो था इस चैप्टर का एक परिचय या इंट्रोडक्टरी वीडियो टाइप से था, जिसमें हमने ये देखा कि समाजवाद क्या है और हम इस चैप्टर के अंतर्गत पढ़ने क्या वाले हैं। अब इस वीडियो के बाद जो Next Video आने वाला है उसमें हम अपना टॉपिक स्टार्ट कर देंगे, समाजवाद क्या है और कैसे स्टार्ट होगा। ठीक, आप देख रहे होंगे कि magnet brains hindi Hindi माध्यम के विद्यार्थियों के लिए बिल्कुल निःशुल्क टॉपिक वाइज चैप्टर वाइज एकदम अरेंज फॉर्मेट में बहुत अच्छे से वीडियो ला रहा है। हिंदी माध्यम की कक्षा छह से लेकर कक्षा बारहवीं तक का संपूर्ण पाठ्यक्रम आपको टॉपिक वाइज देखने को मिलेगा यहाँ पर। तो आपको ये पाठ्यक्रम लेने के लिए या ये टॉपिक वाइज वीडियो पाने के लिए या ये क्लासेस देखने के लिए करना क्या है, आप हमारे चैनल magnet brains hindi को सब्सक्राइब करें, जो भी सेशंस होते हैं उनको लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इस चीज का फायदा ले सकें। और कमेंट भी करें, कमेंट कर कर जरूर बताएं। Thank you.